हेलो दोस्तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप अपने email id का जो password होता है वो कैसे पता कर सकते हैं दोस्तो हम लोग के mobile में काफी सारे password save होते हैं जिसके वैसे हम लोग बूल जाते हैं अपने email id का password तो बहुत ही simple है आपको क्या करने ही simply आपके mobile में जो भी setting option होता उसमें चली जानी है और यहाँ पर आप थोड़ा से scroll down करेंगे तो कहीं ने कहीं आपको जो है Google इस तरह का लिखा हुआ आता है देखो जैसे मेरे यहाँ पर आ रहा है तो simple आपको Google आपसन में चली जानी है और यहाँ पर आपका email id है ऑप जो है email id पासफोन जो है इसको पता करना है तो simply हम क्या करेंगे यहाँ पर manage your 911 on your dashboard पासवें क्लिक करेंगे और यहाँ पर मैं Google account में आ जाओंगा यहाँ पर हो सकता है कि आपको अपना screen का जो lock है या fingerprint मागे तो वो दे देना है यह fingerprint देखे यहाँ पर आगे बढ़ जानी है और यहाँ पर simple उपर मैं आपको security का option मिलेगा इस security वाला option मैं आपको click करनी है और इसके बाद आपको simple थोड़ा सा यहाँ पर नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको password का option मिलेगा जो कि आप यहाँ पर देख सकतो है इस जिरब पर तो मैं इसमें जैसी click करूँगा तो simple सा यहाँ पर हो सकता है मुझे अपना screen का जो lock है वो मागेगा screen का lock यानि की password वगरा देखी यहाँ पर verify करने के लिए बोल रहा है अगर यहाँ पर face से भी verify हो जाएगा अगर आप fingerprint से verify करना चाहेंगे तो उससे भी verify हो जाता है और जैसे यह verify हो जाएगा simple से आप अपना password को जो है वो change कर सकते हैं यहाँ पर new password बोल रहा है और confirm new password यानि की जो भी password हमको रखना है वो यहाँ पर डालेंगे same उसी password को यहाँ पर डालेंगे इसके बाद यहाँ पर change password वाला जो option आप लोगो दिख रहा होगा इसमें जैसी हम click कर देंगे तो हमारा जो password है दोस्तों वो change हो जाएगा और कुछ इस प्रकार से हम आपने email ID का password को simple change कर सकते हैं I hope दोस्तों आपको एच छोटी से वीडियो informative लगी होगी और ऐसी knowledgeable and interesting videos देखने के लिए हमारे चैनल को subscribe करें Thank you, thanks for watching